एक बार सिर्धर नाम का ब्यक्ति गंगा असनान कर रहा था। उस समय गंगा में बहती हुई खपड में प्रज्वलित हवन उनके पास आकर ठहर गया। सिर्धर ने उसे सिर्व पर उठा कर अपने गाव ले आये और पूजन अर्चन कर खपड सहित हवनकुं को स्थापित कर दिया। गाव वासी पूजन अर्चन करने लगे। और मा जगदंबा स्थापित हो गई। श्री जगदंबा माजगदंबा माजगदंबा आदिशक्टि के यस्क छुगाऊं आदिशक्टि के यस्क छुगाऊं महारणी महारणी अम्बे मा, महारणी महारणी जड गॉन्बे मा, महारणी महारणी जग गंबे मा महारणी महारणी जग गंबे मा सिंग बाहिनी कम लाशनी हो नाम जपत दुर्ग नाशनी हो सिंग बाहिनी कम लाशनी हो सिंग बाहिनी कम लाशनी हो सिंग बाहिनी कम लाशनी हो महारणी महारणी जग गंबे मा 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 सिंग वाहनी कमला सैनी हो हवन होत गंगा में जाई सिर धर लिये सिर उठाई हवन होत गंगा में जाई सिर धर लिये सिर उठाई जग दंबा के आसन दीना वेप्रविधी बत पुजा कीना सिंग वाहनी कमला सैनी हो सिंग वाहनी कमला सैनी हो महारनी महारनी अंबे माँ सिंग वाहनी कमला सैनी हो थूप देप नेव तमालाए अक्षत चंदन पुश्म चणाए थूप देप नेव तमालाए अक्षत चंदन पुश्म चणाए केला नारियन छाप चणाए खेर बनाके विप्रजिमाए सिंग वाहनी कमला सैनी हो महारनी महारनी अंबे माँ सिंग वाहनी कमला सैनी हो माँ जगदम्बे माँ मंदिर की शोभाच बिछाई चारोर धाजा फराई मंदिर की शोभाच बिछाई चारोर जजा पहेदाई माँ जगदम्बा कहलाई माँ जगदम्बा कहलाई जगदम्बा स्था कहलाई पाठ हवन नित्य हो पूजा बढ़ी के अब लम न दूजा पाठ हवन पाठ हवन नित्य हो पूजा पढ़ी के अब लम न दूजा सिंगवायनी कमला स्था सिंगवायनी कमला स्था महारानी महारानी अंबे मा महारानी महारानी जगदम्बे मा महारानी महारानी जगदम्बे मा महारानी महारानी अंबे मा महारानी महारानी जगदम्बे मा जग दंबे मा जग दंबे मा जग दंबे मा जग दो दो